नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे news channel ten news network में। मैं हूं आपके साथ हिमांशु शर्मा। जैसा कि आप जानते हैं कि Ayodhya जी को लेकर तमाम तरीके की जो चर्चाएं थीं वो हो रही थी, लेकिन 22 जनवरी के बाद भी ये चर्चाएं जो हैं वो रुकी नहीं हैं। 22 जनवरी के बाद आम जन के दरवाजे जो हैं वो भगवान श्री राम के लिए, भगवान श्री राम के दर्शन करने के लिए खुल चुके हैं और कहीं ना कहीं आम जन जो है वो नोएडा और गौतम बुद्ध नगर से भी जा रहे हैं। हमारे साथ नोएडा डिपो से उत्तर प्रदेश परिवहन निगम के assistant regional manager NP Singh ji मौजूद हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है TEN NEWS के अंतर्गत। मैं आपसे जानना चाहूंगा, Ayodhya जी के लिए बसेस जो हैं वो नोएडा डिपो के द्वारा किस समय से चलाई जा रही हैं और कितनी तादाद में जो लोग हैं वो आ, मतलब Ayodhya जी के लिए जा रहे हैं?
नोएडा डिपो से हम 23 जनवरी से Ayodhya धाम के लिए उत्तर प्रदेश परिवहन निगम नोएडा डिपो द्वारा लगातार सेवा दी जा रही है। तेईस जनवरी से हम लोग तीन सेवाओं का यहाँ से संचालन निरंतर रूप से कर रहे हैं, जिस पर छः गाड़ियाँ चलती है। एक सुबह नौ बजे है, दोपहर दो बजे है और शाम को छः बजे है। तो उन्हीं में यहाँ अच्छा मतलब एक रिस्पॉन्स मिला है कि यहाँ के जो भक्त लोग हैं वो काफ़ी जो है दर्शन के लिए के लिए उत्सुक है और बराबर फ़ोन भी आते रहते हैं। तो वो प्रत्येक बस में हमारे यहाँ से जो है श्रद्धालु Ayodhya के लिए भी जा रहे हैं।
जी सर, इससे अ, सर उस तरफ से भी मतलब जो बसेस हैं वो यहाँ की ओर लगी हुई हैं और किस तरीके से आप देखते हैं कि इससे जो टूरिज्म है उसका विकास होगा और नोएडा डिपो की तरफ से तेईस जनवरी से पहले क्या बसेस चलती थी मतलब Ayodhya के लिए?
नहीं, पहले तेईस जनवरी से पहले Ayodhya के लिए यहाँ से कोई सेवा नहीं थी, केवल लखनऊ तक एक सेवा थी। अभी ये नई सेवा जो है अभी भगवान श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद ये शुरू की गई है और इसके भविष्य में और अच्छे भी रिजल्ट आने की पूरी उम्मीद है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत करने के लिए। जैसा कि हमने जाना, Ayodhya में टूरिज्म के विकास के साथ साथ जो और क्षेत्र हैं उनसे उसका लिंक जो है वो बढ़ता जा रहा है। जल्दी जेवर एयरपोर्ट भी तैयार होने वाला है, वहां से भी कहा जा रहा है कि पहली फ्लाइट जो होगी वो Ayodhya जी के लिए जाएगी। आपकी क्या कुछ राय है, आप दर्शन करने के लिए कब जा रहे हैं भगवान श्री राम के? कमेंट सेक्शन में लिखते रहिए। दस बड़ी खबरों के लिए पढ़ते रहिए अट्टा चौक कॉम, अट्टा चौक डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ हिमांशु शर्मा और आप देख रहे थे TEN NEWS.